उत्तर प्रदेश में गुरुवार तड़के बड़ा हादसा पेश आया। आगरा कानपुर राष्ट्रीय राजमार्ग पर थाना एतमादुल्ला के मंडी समिति के पास ट्रक और स्कॉर्पियो की भिड़ंत हो गई। इस हादसे में नौ लोगों की मौत हो गई, जबकि तीन लोग घायल हैं। बताया ये जा रहा है कि स्कॉर्पियो में बारह लोग सवार थे और ये सभी बिहार के गया के रहने वाले थे। घायलों का इलाज जारी है। ट्रक और कार में यहाँ पर भिड़ंत हुई। आगरा कानपुर नेशनल हाईवे पर ये पूरा सड़क हादसा पेश आया। भीषण भिड़ंत थी। हादसे में नौ लोगों की जान गई है, तीन लोग घायल हैं। नौ लोगों की जान इस हादसे में गई है। इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितना भीषण सड़क हादसा ये रहा होगा। तीन लोग फिलहाल घायल हैं। आगरा कानपुर नेशनल हाईवे पर यह सड़क हादसा पेश आया। ट्रक और कार में यहाँ भिड़ंत हुई। अधिक जानकारी के लिए संवाददाता शाहिद रजा फोन लाइन पर हमारे साथ फिलहाल जुड़ चुके हैं। शाहिद, क्या कुछ पूरी जानकारी देखिए, काफी भीषण सड़क हादसा ये रहा, जो घायल है उनकी हालत फिलहाल कैसी है?
जी मनीषा, मैं आपको बताता चलूं, आगरा में ये एक सड़क भीषण सड़क हादसा हुआ जिसमें सड़क हादसे में लो, नौ लोगों की मौत हो गई है और तीन लोग घायल हो चुके हैं। एक स्कॉर्पियो अनियंत्रित हो, हो, होकर डिवाइडर से टकराकर आगे आ, जाके यानी टैंकर टैंकर में जा जा घुसी जिसमें नौ नौ लोगों की मौके पर मौके पर मौत हो गई। जी
फिलहाल जो घायल हैं उनकी हालत कैसी है?
जी मैं बताता चलूं, घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। घायल की हालत अभी यानी नाजुक नाजुक बताई जा रही है। घायलों की हालत अभी उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है।
शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए शाहिद। आगरा कानपुर नेशनल हाईवे पर यह सड़क हादसा पेश आया, जहां नौ लोगों की मौत हुई है और तीन लोग जो घायल हैं, मिली जानकारी के अनुसार उनकी हालत फिलहाल नाजुक बताई जा रही है।